बहुत सारे नेटिजन ये भी कह रहा है। तो इसके लेके मेकर्स के पास पॉलिशी था। क्यों पॉलिसी था ह। यह भी जैस था क्योंकि देखे जिस टाइम पे ये ट्रेलर रिलिजन हो चुक था। उसके बाद बहुत सारे बडि बड़े बजट के मूवी और बिग बैनर के मूवी आने वाले थे जैसे लाल सिंग चड़ा है रक्षावंधा ने इस तरह का बहुत सारा मूवी आने वाला थे इसलिए मैकर्स का स्ट्रेजी था कि मूवी रिलिस होने से साथ दिन पहले अगर प्रोमो के बार में कहा जाए तो यह प्रोमो मुझे बहुत ही पसंद आया है यहां के ग्राफिक सीजाए का काज एडिटिंग जिस तरह से हुआ है काफी एक्ट्रक्टिव है इंगेजिंग है अगर देखने का चाह और जाएगा अगर इस मूवी इसका प्रोमो का अगर छेवां करें तो सबसे पहले हम लोग जो देखते हैं यहां पर मौनीराय का और किया है और ब्रहुनीराई अब अच्छे से आप देखेंगे देखेंगे लाल रंग का पत्थर है और जो ब्रह्मादेव का क्यारेक्टर उसके सारे बॉडी में दिखिए लाल रंग का ही है तो बेसिकली उसी से वह मोनी राई के हाथ में जो ताविस टाइप कुछ बना हुए जिसके अंदर लाल रंग क पत्थर है उसी से उसको फोर्स एनरजी मिलता है और वो जो एनरजी है मोनी राई का जितने भी सारे वहां पर सोल्जर से उनके पास भी गले के अंदर लॉकेट के तरह वह लाल रंग का पत्थर यहां पर दिखता है तो बेसिकली एक चीज है दूसरा एक पार्ट हम लोगो पास आप देखेंगे प्रोमो में भी यह दिखता है और एक पार्ट जो है वह सिभा के पास है यानि रंबिर कपूर के करेक्टर के पास है अगर यह तीनों जो पार्ट से एक साथ जुड़ गया तो उसके पास ब्रह्मान का पूरा कंट्रोल हाथ में आ जाएगा और इसके जो एक डेडलियेस्ट बहुत बड़ा एक मैसिव फोर्स है इससे चाहे जिसके पास यह कंट्रोल रहेगा वह मतलब दुनिया का मालिक हो जो चाहे वह कर सकता है यही इविल पावर जो मौनी राई का जो इविल इंटेंशन है इविल पावर से बचाने के लिए ब्रहमास्त निराहि के हाथ में ना आए अगर अस्त्रे के बाड़ों किननार्जन के पाणे का तुछ श्रत और वह स坐 अनदर यहरे. यह जो नंदी अस्त्र है किसके पास है नागरजुना किननी का जो चाहने वाले बजरंग वली पवन पुत्र हनुमान तो उनीका जिस तरह का शमता था पावर था उसे तो एक जगा से दूसरा जगा बहुत अच्छी तरह से जम कर सकते बहुत उर्थक उर्णा और मैसिव फोर में देखा जिसे प्रोमो में देखा सब कुछ लेकर मुझे यह लग रहा है कि एसर के का जो चैरेक्टर है शायद उसके पास यह माने बानार अस्त्र का पावर जो है शायद उनके पास होगा तो यह बहुत सारे नेर्टीजन के अंदर भी यह जो बात है घुम रहा है और कोई भी चीज के उपर जलता मतब पड़ता है तो मतब पूरा जड़ से लेके उपर तक पूरा डेस्ट्रॉय हो जाता है इस तरह का फ्रोस प्रवास्त्र आप अमिताब बच्चन यह दिखेगा प्रोमो में अच्छी तरह से दिखा गया है एक जो बहुत बड़ा पेर है कि बहुत डेड्ली ऊंब बनता है इसी से मरण वान पहुろ आता है और यानि बैसी कलिए यह इसके साथ-साथ और एक नाग धनुस यानि एक धनुस है जिसका जो तीर है उसमें सो नागों पतिब एक साइमेंटेनियस लिए बहुत साथे यहां पे मत चाहिक लोग यह यूज करते हैं तो मल्टी टाइम यह ऐसा होता है जाते रहते और प्रोमु में हम लोग उने बह और चाहिब से ताम कौर करती सागए से तक प Japanese के हैं और यहां क्वाह भाए क्वाद्व का इन लोगी यहां नहीं है लिए दिखार प्हेले मुष्ण अपर पता नहीं चलता है में हैं इसके पास वो अमिता बच्चन के पास जाता है उससे वो धिरे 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 वो सीखता है जज्जे वो हम लोगों ने प्रोमो और ट्रिलर में देखे हैं कि उसको सीखने को मिलता है कि बेसिकली इस पोर्स को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं और कैसे एज वेपन इसको इस्तेम तो यह दिखाया और जिस तरह से वह कंट्रोल करता है और गाना भी है गाने में भी है आप देखेंगे वह सीखता है कैसे अगनी को मतब ट्रांसफरर एजए वेपन आजए पावर कर सकते हैं और वह बहुत तरह का वह जो एनर्जी है अगनी का जो फोर्स है उसको बहुत तरह का शेप में भी वह एसे वेपन यूज कर सकते हैं और शेप बना के उसको एसे वेपन इस्तेवाल कर सकते हैं कोई भी फोर्स के तरह पूछे तो मुझे ये प्रोमो काफी जिल्चस लगा और जिस तरह सा न्यूज आ रहा है चारो होर से जिसमी सरे मल्टिप्लेक्स चेंज से जैसे पीवीर माल लीजिए इसके पाद आई नॉक से सिने पॉलिस से सभी तरह सभी मल्टिप्लेक्स में बहुत अच्छा एडवांस उसका जो यूनिवर्स है उस तरह आयान मुखर जी डिरेक्टर ने इसका जो एक यूनिवर्स बनाया उसका नाम रखा है अस्त्रवर्स वो आता रहेगा यह जो पहला मुंबी है ब्रह्मास्त्र पार्ट वान सिवा इसके बाद भी बहुत सारे पार्ट आने वाल है तो इस म मुवी के सिक्वेल और इसके वविशे के लिए बहुत इंपोर्टेंट है तो आप लोग इस मुवी को लेके कितना एक्साइटेड है जरूर कॉमेंट करके बताईएगा और आप लोगों ने ब्रह्मास्तर का प्री रिलीज प्रोमो देखाए कि नहीं वो भी कॉमेंट करके बताईएगा और आप लोगों ने एडवांस टिकित ब्रह्मास्तर पार्टवान सिवा का बुकिंग किया है कि नहीं यह मुवी देखने का आपको प्लैन है कि की नहीं है फज़े फट्सू देखेंगी कि नहीं सभी कॉमेंट करके